क्या आपने कभी पुड़िया बनाकर डायरेक्टली पानी में इसे डाला है? अगर नहीं डाला है तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी बढ़िया सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, वो भी गेहूँ के आटे से बनी बिल्कुल healthy recipe बनकर तैयार होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने ले लिया है गुथा हुआ आटा। तो ये बचा हुआ आटा है फ्रेंड, अगर आपके पास बचा हुआ आटा ना हो तो आप थोड़ा सा आटा डो तैयार करके परफेक्टली आप ये नाश्ता तैयार कर सकते हैं। यकीन मानिए इतना ज़्यादा आपको पसंद आएगा कि घर में आप इसे हमेना हमेशा बनाना पसंद करेंगे, बच्चे काफ़ी खुश हो जाएंगे। इसे क्या करेंगे ना, थोड़ा सा हम सूखा हुआ आटा डालकर इसे हम थोड़ा हार्ड डो तैयार कर लेंगे, क्योंकि ये मैंने रख दिया था आटा तो इस पर थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो चुका है, इसीलिए मैं इसे थोड़ा सा हार्ड कर लेती हूँ। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से मैंने इसे डो तैयार कर लिया है। अब इसके हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। अब इन्हें हमें ना पूड़ियों की तरह ही बेलना है। तो यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा पतला आप बेल के मत तैयार कीजिएगा। इसके ऊपर सूखा हुआ आटा लगा लीजिए और इसे अच्छे से बेल कर आप तैयार कर लीजिएगा। इस तरीके से ना बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनकर तैयार होगी। तो वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा और मेरी रेसिपी अगर पसंद आएगी फ्रेंड तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो देख रहे हैं काफ़ी अच्छे से मैंने इसका पूड़िया तैयार कर लिया है। अब चलिए प्लेट में रख लेती हूँ। इसी तरह हमें दोबारा भी बना लेना है। बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी है फ्रेंड और बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आएगी आपको, तो प्लीज़ वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने तीन पूड़ियाँ तैयार कर लिया है। तो चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं बनाना। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड मैंने रख लिया है एक कढ़ाई। कढ़ाई रखने के बाद ना अब इसमें हम डाल देते हैं पानी। तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है, आधा कढ़ाई से कम आपको पानी ऐड कर देना है। पानी को हल्का गुनगुना होने देते हैं। इसमें ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून ऑयल और साथ ही हम स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। बहुत ज़्यादा नमक ऐड नहीं करना है। अभी जो मैंने पूड़ियाँ तैयार किया था तो पहले सबसे पहले मैंने तीन पूड़ियाँ इसमें ऐड कर दिया है। एक साथ ज़्यादा डाल देंगे तो क्या होगा, अगर चिपक जाएंगे ना तो आपस में बहुत ही जल्दी चिपक जाएंगे तो छूटेंगे नहीं, इसलिए मैंने पहले तीन पूड़ियाँ इसमें डालकर पानी में अच्छे से उबाल आने लगेंगे। तो देखिए काफ़ी अच्छे से उबाल आने लगेंगे ना तब इसे हम पलट लेंगे। तो आप ये टेंशन बिल्कुल मत लीजिए कि आज मैं इसे पूड़ियों को पानी में फ्राई करके बना रही हूँ। बहुत ही इंटरेस्टिंग सी रेसिपी बनने वाली है फ्रेंड, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा तभी आपको पता चल पाएगा। लेकिन फिर इतनी healthy recipe है ना, आप यकीनन इसे हमेशा बनाना पसंद करेंगे, बच्चे तो बहुत चाव से खाते हैं। तो इसे देखिए अच्छे से ना दो से तीन मिनट लग जाते हैं। इसे थोड़ा सा पलट लीजिएगा दो मिनट होने के बाद, फिर एक से दो मिनट बाद इसे निकाल लीजिए। टोटल तीन से चार मिनट ही लगते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं लगता है समय।
तो यहाँ पे देखिए इसे मैंने निकाल लिया है छन्नी में और इसे आराम से हम थाली में ट्रांसफ़र कर लेते हैं ताकि ये टूटे ना। इस तरीके से बनाएंगे ना तो आपकी ये पूड़ियाँ टूटेंगी बिल्कुल भी नहीं। अगर आप ज़्यादा पतली तैयार कर दे रहे हैं ना तो बहुत ज़्यादा पतले होने के कारण ये फटाफट से टूटने लगती हैं। इसलिए हल्का सा मोटा रखिएगा, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, सिर्फ हल्का सा ही मोटा रखना है। इसी तरीके से देखिए दोबारा भी मैंने तैयार कर लिया था और इसे मैंने ठंडा कर लिया है। तो बिल्कुल परफेक्टली दोनों साइड से अच्छे से ठंडा तो हो चुका है। तो चलिए मैं बताती हूँ कि इसे हमें कट करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको कर लेना है रोल, जैसे हम रोल करते हैं ना, और इसे बारीक बारीक कट करेंगे। जी हाँ फ्रेंड, इस तरीके से आप कट करेंगे ना तो बिल्कुल परफेक्ट टेस्टी सी हमारी रेसिपी बनकर तैयार होगी। तो इसी तरीके से कट करना है। यहाँ पे फ्रेंड्स मैं ना आपको दो तरीके से बता दूंगी, जो भी आपको इजी लगे आप आसानी से कट कर सकते हैं। एक तरीका तो मैंने ये बता दिया है, इस तरीके से भी कट कर सकते हैं, बिल्कुल आसान तरीका है। और दूसरा तरीका इससे भी ज़्यादा simple है, वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपको पूड़िया को रख लेना है और चाकू की सहायता से ना या फिर कटर की सहायता से आप इसे बारीक बारीक कट कर लीजिएगा। अगर कटर से कट कर रहे हैं तभी भी आपको चलेगा फ्रेंड, अगर चाकू से कट कर रहे हैं फिर भी आराम से कट जाएगा। तो देखिए इसी तरीके से हमें बारीक बारीक, जितना बारीक हो सके आप कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने मीडियम ही रखा है। तो इसी तरीके से देखिए मैंने सबको इसी तरह कट कर लिया है। तो देख सकते हैं कितना बढ़िया सा बढ़िया टेस्टी लग रहा है। तो फ्रेंड ये noodles जो हम खाते हैं मार्केट से लाते हैं, तो क्यों ना घर पर फ्रेंड घर पे इतनी टेस्टी हम noodles बनाकर तैयार करेंगे, बच्चे जो बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। हाँ ये है कि ये गेहूं के आटे से बनी है, लेकिन बहुत ही बढ़िया टेस्टी लगती है, आपके बाज़ार के noodles को भी टक्कर दे देगी, इतनी ज़्यादा यम्मी लगती है। तो जैसा मैं तरीका बता रही हूँ एक बार उस तरीके से बनाकर देखिए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो कढ़ाई में मैंने रख लिया है तेल, उसमें डाल दिया है फ्रेंड जीरा, हरी मिर्च और ऑनियन को अच्छे से ना भून लेना है। उसके बाद ही हम टमाटर भी ऐड कर देते हैं। इस तरीके से बहुत ही फटाफट से हमारी रेसिपी बन भी जाती है और बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। थोड़े से इसमें हम गरम मसाले वगैरह डाल देते हैं, जैसे धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हल्का सा गरम मसाला डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है। साथ ही स्वाद के अनुसार नमक। इन सारे चीज़ों को डालने के बाद फ्रेंड अभी मत स्किप कीजिएगा फ्रेंड, इसके आगे भी मैं इंग्रेडिएंट्स डालूंगी जिससे और भी ज़्यादा चटपटी बिल्कुल बाज़ार जैसी noodles बनकर तैयार होगी। तो देखिए अब इसमें हमें ऐड कर देना है और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। हाई गैस का फ्लेम ना आप हाई रखिएगा, लो फ्लेम पे बिल्कुल भी मत कीजिए।
तो काफ़ी अच्छे से देखिए मैंने मिक्स तो कर लिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं सोया सॉस और रेड चिली सॉस और साथ ही इसमें डाल देंगे हम सेजवन चटनी। तो थोड़ा-थोड़ा ही ऐड करना है जितना आप बना रहे हो घर पे। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच डाल दिया था सोया सॉस और एक चम्मच ही डाल दिया है रेड चिली सॉस। थोड़ा सा आधा चम्मच सेजवन चटनी ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो लुक एट this friend, देख सकते हैं दो से तीन मिनट चलाने के बाद बहुत ही बढ़िया से ये टेस्टी से हमारा noodles बनकर तैयार हो गया है। कोई भी नहीं फ्रेंड, खाने के बाद इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है ना, कोई भी नहीं कह पाएगा कि आपने इसे पुड़िया से कट करके बनाकर तैयार किया है। हल्का सा हरा धनिया ऐड कर देंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम मैंने ऑफ़ कर दिया है। तो लीजिए हमारी बहुत ही टेस्टी सी ये noodles की रेसिपी तैयार हो सकी है। अगर आपको noodles ना बोलना हो तो आप हेल्दी नाश्ता बोल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा परफेक्टली तैयार होती है। तो यहाँ पे मैं प्लेट में सर्व करके दिखा रही हूँ, देख सकते हैं कितना ज़्यादा यम्मी लग रहा है। जितना देखने में है उतना ही ज़्यादा खाने में ये स्वादिष्ट टेम्पटिंग बनकर तैयार हुआ था। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope कि रेसिपी अगर मेरी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं फ्रेंड, फॉलो ज़रूर कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.